हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। यार आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपनी जो इमेज है या जो फोटो है उसका बैकग्राउंड एक Click में कैसे अरेंज कर सकते हैं। जो है अपनी जो कोई भी इमेज है आपकी उसका बैकग्राउंड आप एक ही Click में रिमूव कर सकते हैं। तो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यार आप सभी लोग जानते हैं, अगर हमें यूट्यूब का थंबनेल बनाना है या किसी भी चीज़ पर हमें अपनी इमेज लगानी होती है, अगर हमें अपनी इमेज की PNG बनानी है, अगर मान लीजिए आप फोटो एडिटिंग भी करते हो और आपको अपना बैकग्राउंड चेंज करना होता है, तो आपको पहले अपनी इमेज से जो है बैकग्राउंड जो आपकी इमेज में है उसको रिमूव करना पड़ेगा। तो सारा कुछ जो है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। आगे की जो भी प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगा अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो हम ज़्यादा देर नहीं करते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही में जो बेल आइकन आने वाला है उस पर भी प्रेस करके ऑल पर Click कर लेना, जिससे क्या है हमारे चैनल के सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए यार ज़्यादा देर नहीं करते और इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और अब मैं इस वीडियो में आप लोगों को बैकग्राउंड एरेज करने के लिए यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। एक तो जो है हमारी वेबसाइट है जिससे हम एक Click में जो है बैकग्राउंड एरेज कर सकते हैं, और एक है एप्लीकेशन जिसका नाम है पिक्सार्ट, आप लोग जानते ही होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको वेबसाइट से जो है बैकग्राउंड एरेज करके बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है, अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है या फिर आप गूगल भी ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर जो वेबसाइट है उसका नाम टाइप करना है। यहाँ पर आपको लिखना है जो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर रिमूव डॉट बी जी, ये वेबसाइट आपको मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर रिमूव और डॉट बीजी करके यहाँ पर जो है टाइप करना है। टाइप करने के बाद जैसे आप इस पर Click करोगे आपको ये रिडायरेक्ट कर देगा इसकी वेबसाइट पर, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ही आप चला जाएगा। जैसा आप यहाँ पर आते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर जो है अपलोड इमेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको Click करना है। जैसे आप इस पर Click करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है। यहाँ से आपको जो है अपनी इमेज चूज कर लेनी है जिस इमेज का आप लोग बैकग्राउंड एरेज करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर फाइनली इस इमेज का जो है बैकग्राउंड यहाँ पर रिमूव करना चाहता हूँ। तो मैंने एक इमेज यहाँ पर चुन ली है, वो इमेज यहाँ पर अब अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद जो है उसका बैकग्राउंड यहाँ पर जो है रिमूव हो जाएगा। यहाँ पर हमने एक Click किया है, कोई यहाँ पर ज़्यादा काम हमारा नहीं रहा है कि हमें इसे ब्रश करना है, ब्रश से हम अपना बैकग्राउंड को जो है रिमूव करेंगे। लेकिन हमने सिर्फ यहाँ पर अपनी इमेज अपलोड की है। इमेज अपलोड करने के बाद जो है ये अपना आप जो है आपके इमेज का जो है बैकग्राउंड यहाँ पर एरेज कर देगा। तो यहाँ पर मेरा इंटरनेट स्लो है इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। अब आप लोग जैसा कि देख सकते हैं हमारी इमेज जो है यहाँ पर अपलोड हुई। अपलोड होने के बाद इसका जो बैकग्राउंड है वो एरेज हो गया। अब बैकग्राउंड एरेज होने के बाद आपको करना कुछ नहीं, इस इमेज पर डाउनलोड पर Click करेंगे, आपका जो इमेज है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया। अब मेरा जो ये इमेज है ये डाउनलोड हो गया, लेकिन क्या है इसमें जो है आपकी इमेज की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगी। जो आपकी क्वालिटी, जो आपने इमेज जो आपकी कैमरा से खींची थी वो जो क्वालिटी है वो देखने को आपको नहीं मिलेगी, थोड़ी सी रिड्यूस क्वालिटी हो जाएगी। लेकिन जो पिक्सार्ट है उससे अगर आप अपना बैकग्राउंड इरेज करेंगे तो आपकी जो इमेज है वो बिल्कुल जैसी आपने खींची, आपकी अगर एचडी में इमेज है तो वह एचडी में ही आपका बैकग्राउंड इरेज करके देगी। तो चलिए आपको करना कैसे, आपको अपना पिक्सार्ट ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर अपना पिक्सार्ट ओपन कर लिया है। पिक्सार्ट ओपन करने के बाद हमारे सामने एक नया इंटरफेस आएगा।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला इंटरफेस हमारे सामने आया। अब हमें यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर Click करना है और यहाँ पर एडिट है Photo पर जाकर हमें एक Photo सिलेक्ट कर लेनी है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर अपनी एक Photo सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी एक Photo यहाँ पर सिलेक्ट कर ली है। ये Photo आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अब हमें अगर इसका बैकग्राउंड एरेज करना है तो आपको करना क्या होगा, आपको जो नीचे के साइड में कुछ ऑप्शन दिख रहे होंगे, इस पर आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा रिमूव बीजी, यानी कि आपको जो बैकग्राउंड है वो आप इसे एरेज कर सकते हैं। जैसे आप इस पर Click करेंगे थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और इसके बाद जो है थोड़ी देर में आपकी इमेज का बैकग्राउंड अपना आप एरेज कर देगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसने हमारा बैकग्राउंड एरेज कर दिया है, लेकिन इसमें हमें कुछ यहाँ पर जो है थोड़ा थोड़ा जो ये हमारी इमेज के साइड में बॉर्डर टाइप आपको दिख रही होगी, ये इसलिए नहीं करता कि अगर हमें अपनी इमेज में अगर इससे थोड़ा सा और करना है तो हम अपने हिसाब से उसको कर सकते हैं। तो इसे करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ऊपर आपको इरेजर वाला आइकन दिख रहा होगा, इस पर Click करना है। इस पर Click करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड एक ऑप्शन दिख रहा होगा रिस्टोर का और एक दिख रहा होगा एरेज का। तो यहाँ पर आपको एरेज वाले पर चले जाना है और यहाँ पर अपने जो ब्रश है उसके साइज को आपको अपने हिसाब से कर लेना है, अपनी इमेज के साइज के हिसाब से। और हम यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पर थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका एरेज करके आपको दिखाता हूँ। इस तरह से आप जो है अपनी इमेज का जो बैकग्राउंड है पूरी तरह से एरेज कर सकते हैं। और ये जो बैकग्राउंड है ये एरेज होने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर राइट के जो आइकन है इस पर आपको Click करना है। अब मैं यहाँ पर ऐसे डाउनलोड कर रहा हूँ। आपको अगर इसका बैकग्राउंड एचडी में जो आपकी इमेज है उसका करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर अपने हाथ से थोड़ा थोड़ा एरेज इसको कर लेना है। इसके बाद आपको राइट पर Click करना है। जैसे आप राइट पर Click करोगे एक बार और आपको राइट पर Click करना है। राइट पर Click करने के बाद जो ये इमेज है इसका बैकग्राउंड एरेज हो चुका है और इसके बाद आपको एक और राइट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर Click करना है और इसे अपनी गैलरी के ऑप्शन पर Click करके गैलरी में आपको सेव कर लेना है। तो ये जो इमेज है ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है किस तरह से आप अपने इमेज का बैकग्राउंड अरेंज कर सकते हैं। तो अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।